डेली करेंट न्यूस पे अभी की खबर है कुफोस का जीनोम संपादन मिशन हालिया खबरों के मताबिक कीरल मत्स इवव महासागर अध्यन विश्व विद्याले यानि कुफोस मोती उतपादन में वृध्धी को लेकर एक जीनोम संपादन मिशन शुरू करने के लिए तयार है चलिए अब जानते हैं जीनोम संपादन मिशन के बारे में इस मिशन को केरल में परल स्पोर्ट के किसानों को ध्यान में रखकर शुरू किया जा रहा है इन किसानों द्वारा केरल के जंगलों में अत्यदिक अनियंतृत वातावरण में मचलियों का प्रजनन कराया जाता है जिससे मचलियों का शरीर भार मुश्किल से 300 से 400 ग्राम तक ही पहुच पाता है इस मिशन के तहट पर्ल स्पॉर्ट मचलियों के जिनोम को एडिट करके उनकी आनुवांशिक सनशना को लक्षित किया जाएगा जिसके द्वारा पर्ल स्पॉर्ट के प्रजनन और बीज उत्पादन को बढ़ावा देने में मदद मिलेगी गौर तलब है कि जिनोम संपादन एक तरह की आनुवांशिक इंजीनरिंग होती है इसमें किसी जिविद जिव के जिनोम में डिने को डालना, हटाना, संशोधित करना या प्रतिस्थापित करना शामिल होता है चले अब जानते हैं पर्ल स्पॉर्ट फिश के बारे में यह मचली की एक देशी प्रजाती है तथा प्रायद्वीपी भारत के पुर्वी और दक्ष्र पश्यमितटों पर बड़ी मात्रा में पाई जाती है यह केरल में करीमीन के नाम से प्रसिद्ध है इसके क्रिशी, खारे पानी और मीठे पानी दोनों तरह के तलाबों में की जा सकती है अपने प्राकरतिक आवास में परल स्पॉर्ट का रंग हलका हरा होता है तथा इसके शरीर में आठ खड़ी पट्टियां उपलब्ध होती है इसमें कमवसा और उच्च प्रोटीन मिलता है जिसमें ओमेगा-3 fatty acid भरपूर मात्रा में होता है वहीं ओमेगा-3 fatty acid हमारे दिल और मसिक्स को स्वस्त रखने में सहायक होता है इस किसम में विटामिट D और राइबो फ्लेवीन के साथ साथ कैल्शियम और फास्पोरस जैसे खनीच प्रचुर मात्रा में उपस्तित है तो चलिया अंत में देखते हैं आज के अभ्यास प्रशन को जीनोम संपादन मिशन के संबंध में निम्रलिकित कथनों पर विचार कीजिए एक, इस मिशन के तहट परल स्पोर्ट मचलियों के जीनोम को एडिट करके उनके आनुवांशिक सानचना को लक्षित किया जाएगा दो, इसे तमिलनाडू के परल स्पोर्ट के किसानों को ध्यान में रखकर शुरू किया जा रहा है तीन, इसके द्वारा परल स्पोर्ट के प्रजन और बीज उत्पादन को बढ़ावा देने में मदद मिलेगी उपर युक्त में से कितने कथन सही है या सही है एक एवल एक, बी केवल दू, सी सभी तीन, डी इन में से कोई नहीं इस प्रशका उत्तर कमेंट बॉक्स में जरूर दे, अभी के लिए बस इतना ही धन्यवाद Dear viewers, अपने एक्जाम की तयारी को और बहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेर और सब्सक्राइब करना न भूले